Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Protein Salad की रेसिपी। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ में ही कमाल का वेट लॉस भी देता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में कभी भी खा सकते हैं। आपको ये फुल रखेगा, आपको भूख नहीं लगने देगा। ये देखिए करीब से मैं आपको दिखा रही हूँ। इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें डाली हैं जो मैं अभी आपको दिखाऊंगी और साथ में ही जो चीज़ें मैंने डाली हैं उसके हेल्थ बेनिफिट भी साथ में बताती चली जाऊंगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है। इसमें मैंने Sprouted Chana और मूंग का यूज़ किया है क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट हैं। इसमें जिंक होता है, आयरन होता है, कॉपर होता है। विटामिन ए हमारी आंखों और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। विटामिन बी और के बीमारियों से लड़ने की ताकत रखते हैं, इसलिए बहुत ज़रूरी है। और ये स्प्राउट्स जो हैं वो हार्मोन्स को बैलेंस करते हैं, इसलिए थायराइड पेशेंट भी इसको आसानी से खा सकते हैं। लेकिन इसे हम हल्का सा बॉईल करेंगे ताकि इसके हेल्थ बेनिफिट हमें ठीक से मिल सके। तो ये मैंने High Protein Salad बनाया है। इसके लिए मैंने स्प्राउट्स निकाले हैं चने और मूंग के। तो सबसे पहले मैं आपको मूंग दिखा देती हूँ। ये देखिए, मूंग को मैंने पाँच घंटे पहले पानी में भिगो दिया था, सोक कर दिया था। इसको पाँच छः घंटे के लिए भिगोना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक बॉक्स ले लेंगे और उसके अंदर इसको डाल देंगे मूंग को। इस पानी हमने बिल्कुल हटा दिया है इसका। इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको ढककर हम रखेंगे बारह से पंद्रह घंटे के लिए। और ये चने भी मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो दिए थे। ये देखिए बहुत अच्छे से ये फूल गए हैं। अब इसका पानी हम हटा देंगे और इसे भी हम सेम मेथड से रखेंगे। तो इसे मैं एक छन्नी में रखूँगी। ये देखिए इसमें होल है चारों तरफ, इससे स्प्राउट्स में थोड़ी हवा लगेगी। इसको मैं क्या करूँगी, एक कपड़ा रख दूँगी। कपड़े को मैंने थोड़ा सा गीला कर लिया है। इसके बाद हम इसमें चने रख देंगे। पानी हमने बिल्कुल हटा दिया है। इसको एक लेवल में कर देंगे और इसको ढक के रख देंगे। इसमें हल्का सा पानी का छींटा मार देंगे और इसके ऊपर प्लेट ढक देंगे और इसे भी हम बारह से पंद्रह घंटे के लिए रख देंगे। स्प्राउट्स बहुत अच्छे निकलेंगे। यहाँ से देखिए हवा लगती रहेगी। नीचे भी प्लेट लगा सकते हैं हम और ऊपर भी प्लेट ढक देंगे। चने और मूंग के बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट हैं। चने और मूंग में होता है प्रोटीन, फाइबर, जो हमारे वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो ये देखिए पंद्रह घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। सबसे पहले मैं ये चने दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे स्प्राउट्स निकले हैं। इसको मिक्स कर लेंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे। ये देखिए कितने लंबे स्प्राउट्स निकल के तैयार हुए हैं। ये देखिए कितने लंबे हैं ये। और इसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ मूंग, जो हमने बिना कपड़े के रखे थे। ये देखिए ये भी बहुत अच्छे स्प्राउट्स इसके निकल के तैयार हुए हैं।
तो इसे हम पहले हल्का सा बॉईल कर लेंगे। इसमें हम सिर्फ दो विसल लगाएंगे मीडियम फ्लेम पर। तो एक कप मैंने चने ले लिए हैं और एक कप मैंने ली है मूंग, ये डाल देंगे इसमें और आधा कप पानी डाल देंगे इसमें। और मीडियम फ्लेम पर हम इसमें दो विसल लगाएंगे और गैस की फ्लेम फ़ौरन बंद कर देंगे। और उसके बाद हम इसे एक बॉल में शिफ्ट कर देंगे। हल्का सा ठंडा हो जाने के बाद हम इसमें दूसरी चीज़ें डालेंगे। कुछ लोग इसे बिना बॉईल किए बनाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मिनरल्स भी नुकसान देते हैं, इसलिए इसका हल्का सा बॉईल करना बहुत ज़रूरी है ताकि ठीक से डाइजेस्ट भी हो जाए। तो सबसे पहले हम इसमें Cucumber डालेंगे, खीरा। एक मीडियम साइज़ का मैंने खीरा लिया था, इसको बारीक काट दिया है। ये पीस मैंने आपको दिखाने के लिए रखा है। ये देखिए, इसमें जो सीड्स होते हैं ये हटा देने चाहिए, लेकिन इसमें बिल्कुल सीड्स नहीं हैं, बहुत हल्के से बारीक से हैं, इसलिए हम इसको इसमें काट के डाल देंगे। इसमें विटामिन्स और फाइबर होता है जो हमारी सेहत के लिए ज़रूरी है, लेकिन इसके सीड्स और बीज से ब्लोटिंग हो सकती है, इसलिए हम इसे हटा देते हैं। इसके अलावा ये मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, इसके भी मैंने सीड्स हटा दिए हैं, बीज, ये देखिए, और इसकी स्किन भी हटा सकते हैं, ये देखिए इस तरह से। थायराइड पेशेंट और जो स्टोन्स जिनके हैं उनके लिए भी ये नुकसान देते हैं सीड्स यानी बीज, और इसके स्किन भी नुकसान देती है, इसलिए हम इसको हटा देंगे। तो ये इसके छोटे छोटे पीस हम काट के डाल देंगे। इसे थायराइड पेशेंट भी आसानी से खा सकते हैं। इसके अलावा एक मैंने गाजर ली थी। गाजर में विटामिन ए होता है जो हमारी आँखों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, तो इसे डालना भी ज़रूरी है। इसके अलावा एक छोटे साइज़ की मैंने Onion ली थी, प्याज, इसे भी बहुत छोटा काट दिया है, ये डाल देंगे। तो प्याज भी आप कोशिश कीजिएगा थोड़ी वाइट लें, क्योंकि इसमें शुगर कंटेंट बहुत कम होता है। और ये एक छोटे साइज़ की मैंने ली थी मूली, इसको भी छोटा काट दिया है। तो मूली में, गाजर में, सब चीज़ों में विटामिन्स और फाइबर होता है जो हमारी हेल्थ के लिए ज़रूरी है। दो हरी मिर्चें लेंगे और इसे भी बारीक काट के डाल देंगे। और ये मैंने लिया है Coriander leaves यानी हरा धनिया, इसके भी हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं। इसे थायराइड पेशेंट के लिए मना किया जाता है क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा मिनरल्स होते हैं, लेकिन इसको हम गर्म पानी में जब रख देंगे दो चार मिनट के लिए तो इसके एक्स्ट्रा मिनरल्स हट जाएंगे। लेकिन आप इसको उसी वक्त कीजिएगा जब आप इसको यूज़ करें। तो ये हम इसमें डाल देंगे। अब इससे फ़ायदा ही होगा थायराइड पेशेंट को भी। इसके अलावा भी ये मैंने ली है मूंगफली, peanuts, इसको मैंने रोस्ट कर लिया था और इसके छिलके इसमें से हटा दिए थे। इसके भी बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट हैं, ये डाल देंगे। इसमें प्रोटीन होता है, इसमें होता है प्रोटीन जो हमारे वेट लॉस के लिए ज़रूरी है। तो सबसे पहले मसालों में हम डाल देंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून डालेंगे रोस्टेड Cumin seed पाउडर और हाफ़ टी स्पून डालेंगे Chaat masala, हाफ़ टी स्पून डालेंगे हम इसमें काला नमक और हाफ़ टी स्पून ही डाल देंगे इसमें सफ़ेद नमक। हल्के से मसाले से बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। और एक Lemon का जूस इसमें डाल देंगे। Lemon में होता है विटामिन सी जो हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत अच्छा बनाता है और हमारे खाने को डाइजेस्ट भी करता है अच्छी तरह से। लेकिन आप Lemon का जूस इसमें तभी डालें जब आप इसको खाएं, क्योंकि प्रोटीन में अगर आप ये Lemon डाल देंगे तो एक दिन के बाद वो बेनिफिट नहीं देगा जो उसे पहले दिन देना है।
इसके बाद एक टेबल स्पून इसमें डालेंगे ऑलिव ऑयल, क्योंकि स्प्राउट्स जो होते हैं वो ऑयल सॉल्यूबल होते हैं, इसलिए इसमें डालना ज़रूरी है, तभी वो हेल्थ बेनिफिट देता है स्प्राउट्स। और ये मैंने लिया है सौ ग्राम Paneer, इसके मैंने छोटे छोटे पीसेस कर दिए हैं, लेकिन मैं ये बाद में डालूँगी, पहले हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें बादाम भी डालेंगे, तो ये दोनों चीज़ें मैं बाद में डालूँगी, पहले इसको मिक्स कर लेते हैं वरना ये टूट जाएगा Paneer. तो ये बादाम मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैंने सोक करके रखे थे चार पाँच घंटे के लिए। अच्छा, बादाम जो है वो गर्म होते हैं, लेकिन पानी में भिगोने से इसकी तासीर बदल जाती है। इसे हम छिलके के साथ में ही डालेंगे, छिलके में भी फाइबर होता है। तो ये मैंने दस से बारह लिए थे, इसका पानी इसमें से हटा देंगे और डाल देंगे। बादाम में मैग्नीशियम भी होता है, कॉपर भी होता है। मैग्नीशियम थायराइड पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थायराइड पेशेंट को बहुत फ़ायदा देता है। और इसमें कॉपर भी होता है जो हीमोग्लोबिन बनाने में बहुत मदद करता है। बादाम हमारे ब्रेन फंक्शन को भी सही रखता है, ब्लड प्रेशर को सही रखता है और इसमें गुड कोलेस्ट्रॉल होता है जो बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसको इस तरह से टॉस भी कर सकते हैं। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाता है। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है ये। और अब इसमें डालेंगे हम Paneer. और अब हम इसमें Paneer डाल देंगे। ये मैंने 50 ग्राम Paneer लिया था, इसको छोटा-छोटा काट दिया है, ये डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Paneer के भी अपने बहुत हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसमें है vitamin B two, vitamin B twelve और इसमें विटामिन डी है, कैल्शियम है बहुत ज़्यादा, जो दांतों को और हड्डियों को बहुत मजबूत बनाता है। तो इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, बहुत टेस्टी भी होता है ये। तो अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितना मज़ेदार और टेस्टी ये बनके तैयार हुआ है। इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं, आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। आप इसे लंच में, ब्रेकफास्ट में कभी भी खा सकते हैं। ये आपको फुल रखेगा क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर है, हाई प्रोटीन है। आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है और ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैंने आपको हेल्थ बेनिफिट बताए हैं, बहुत मेहनत से मैंने ये वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। आप हमारे चैनल Khana Hindustani को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं ऐसी ही हेल्दी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी, तो आप ये ट्राई कीजिए। Okay, bye.